हे हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ICMAI का बहुत बड़ा अनाउंसमेंट आया है जो कि हर CMA स्टूडेंट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट अपडेट बताओ उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप यूट्यूब चैनल पर नए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड जो साइड में बेल आइकन वाला बटन है उस पर प्रेस कर देना ताकि आप कोई भी CMA exam regarding important announcement miss ना कर सके। सो अपडेट क्या है, चलिए मैं आपको डायरेक्टली अपडेट पे लेके चलता हूँ। अपडेट देखने के लिए आपको ICMAI के ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा और ये अपडेट जो है रीचेकिंग रिगार्डिंग है, वेरिफिकेशन रीचेकिंग रिगार्डिंग। अगर आप अपने मार्क्स से अनसेटिस्फाई हैं कि सर थोड़ा सा और मार्क्स बनना बढ़ना चाहिए था, या फिर आप CMA final या इंटरमीडिएट एग्ज़ाम फेल हो गए हैं और आपको लगता है नहीं सर इस सब्जेक्ट में तो मैं पास हो सकता हूँ, फेल होने के चांसेस नहीं है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप चाहे तो रीचेकिंग करवा सकते हैं अपने मार्क्स को। उसको चेक करने के लिए आपको आई सी ICMAI के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना। स्टूडेंट वाला सेक्शन दिख रहा होगा आपको, सिंपली स्टूडेंट वाले सेक्शन पे क्लिक कर देना होगा। आप जैसे ही स्टूडेंट वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे, साइड में एग्जामिनेशन का एक सेक्शन दिखता होगा आपको, लाइक जैसे कोर्स एडमिशन, एग्जेप्शन, ट्रेनिंग, उसी तरह साइड में एक एग्जामिनेशन का सेक्शन दिख रहा होगा, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक सेक्शन दिख रहा है verification rechecking of mark. But यहाँ तक पहुँचने के लिए आप सोच रहे हैं कि सर क्या करूँ, एग्जामिनेशन का ये वाला जो सैम्पल्स दिख रहा है लिखा हुआ, उसी लाइन में आप स्क्रॉल डाउन करके आएंगे तो एक आपको ऑप्शन मिलेगा, वेट ए सेकेंड, आपको यहाँ पे एक सेक्शन मिलता होगा स्टूडेंट। सिंपली अगर आप स्क्रॉल डाउन करके आए तो वेरिफिकेशन ऑफ आंसर देख सकते हो, producer for verification of answer paper, आपके इसके ऊपर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे, I hope आपको दिख रहा होगा एप्लीकेंट फॉर सब्जेक्ट वेरिफिकेशन, आप अपने सब्जेक्ट का वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। द टर्म नेम देख सकते हैं दिसंबर 2021 का है, मीन्स कि जितने स्टूडेंट दिसंबर 2021 में एग्जाम दिए हैं उनका। यहाँ पे इंटरमीडिएट कोर्स लास्ट डेट जो होगा रिजल्ट वेरिफिकेशन का twentieth of March and final का लास्ट डेट जो होने वाला है रिजल्ट वेरिफिकेशन का ट्वेंटीथ ऑफ मार्च, दोनों का सेम डेट है। I hope आपने समझ गए इसको। अब थोड़ा सा और मैं आपको बता दूं, देख सकते हैं यहाँ पे वेरिफिकेशन मार्क्स के रिगार्डिंग कुछ अपडेट दिया गया है। वेरिफिकेशन ऑफ आंसर पेपर यहाँ पे लिखा हुआ है एक candidate can be apply the institute within thirty days. मतलब इस, अगर इन डीप बताऊँ इन सबका मतलब कि आपको थर्टी डेज के अंदर अंदर रिप्लाई देना होगा वेरिफिकेशन पेपर के लिए। और आपको जो फीस, नॉमिनल फीस चार्ज होगा वो टू फिफ्टी रुपीज़ पर पेपर। आपके कितने भी सब्जेक्ट, अगर आप इंटरमीडिएट स्टूडेंट हैं तो आपको पता होगा आपके ग्रुप वन में चार सब्जेक्ट है, ग्रुप टू में चार सब्जेक्ट है, तो आपको ईच पर सब्जेक्ट का टू फिफ्टी रुपीज़ चार्जेस लगेंगे।
और देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है in case verification of answer paper only mistake. Student मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, इनकेस अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए रहा होगा, पीडीएफ नहीं है, मैं इसका screenshot grow knowledge Telegram channel पे प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ पे विजिट करें और इसको अच्छे से रीड कर सकते हैं। नहीं तो मैंने जिस तरीके से यहाँ से आया है आप ठीक वो स्टेप फॉलो करना, और यहाँ पे आके मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आप अच्छे से इसे रीड कर लेना एक बार भरने से पहले। अब कैसे फिलअप करना है सर, करंट आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, रोल नंबर है, आपका फुल नेम, आपका क्या नाम है, आप एडमिट कार्ड उठाएंगे उसके ऊपर जो जो नाम दिया है वही नाम यहाँ पे यूज़ करना। कोर्स नेम, आप इंटरमीडिएट स्टूडेंट है, फाइनल स्टूडेंट है, जो भी हैं यहाँ पे सेलेक्ट करना। For intermediate course verification cost देख सकते हैं, जैसे मैंने ऊपर बताया ईच सब्जेक्ट के ऊपर आपको टू फिफ्टी और इंक्लूडिंग सर्विस चार्जेस वो भी आपको पे करना पड़ेगा। फॉर फाइनल कोर्स के लिए भी सेम टू फिफ्टी रुपीज़ है। यहाँ पे आपको देख सकते हैं सब्जेक्ट भी लिखना है, सेलेक्ट सब्जेक्ट फॉर वेरिफिकेशन, यहाँ पे आप सब्जेक्ट लिख देना कि किस सब्जेक्ट का सर वेरिफिकेशन करवाना है, जो भी आपके ऊपर डाउट्स है अच्छे से नोट कर देना। और पे नाउ वाले सेक्शन पे पे कर देंगे तो आप जो भी यहाँ पे सिस्टम होगा, गूगल पे, सॉरी जी पे नहीं होगा, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर यूपीआई का सेक्शन होगा, उसके थ्रू आप पे कर सकते हैं। आई होप स्टूडेंट आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और आपको समझ में आया होगा कि सर क्या प्रोसेस है, क्या कैसे है सब। इनकेस अगर आपको नहीं आ रहा है और आप चाहते सर मैं वेरिफिकेशन करवाना चाहता हूँ, प्लीज़ आप करके देंगे तो स्टूडेंट मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ मुझे पर्सनल मैसेज कर देना इंस्टाग्राम पे, मैं आपका आपके थ्रू मैं कर दूंगा। आई होप स्टूडेंट्स आपको समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। Thank you student.